नमस्ते मैं हूँ आचारे पृतिषथा आज हम बात कर रहे है सर्वाइकल की सर्वाइकल एक ऐसी समस्या जो आजकल बहुत-बहुत कॉमन हो गयी है और उसका कारण ये है कि हमारा लाइफस्टाइल दिस्टरब हो चुका है हमारी जीवन शेली दिस्टर्ब हो चुकी है फिर हम ऐसा कुछ भी नहीं करते जिससे हमारा शरीर स्वस्त रहे हम most of the time अपने शरीर से काम ही लेते रहते हैं लेकिन उसके स्वास्थे के लिए कुछ भी नहीं करते हैं सर्वाइकल की समस्या का समाधान योग में छिपा है यदि आप नियमित रूप से योग अभ्यास करते हैं तो आप सर्वाइकल की प्रॉब्लम को गुडबाई कह सकते हैं कौन सी हैं आसान सी ऐसी योग की क्रियाएं जिनका नियमित अभ्यास करके आप cervical की समस्या को goodbye कह सकते हैं और खास तौर पर ये जो क्रियाएं हम आपको बता रहे हैं ये आप दफ़्तर में बैठ करके भी कर सकते हैं सुभा शाम तो इनका अभ्यास करे ही करें आप दिन के किसी भी समय इनका अभ्यास कर सकते हैं यानि ये वो क्रियाओं हैं जो निरापद हैं साथ ही इन क्रियाओं का कोई side effect तो है ही नहीं और ये भी आवश्यक नहीं है कि इनको भोजन के बाद आप नहीं कर सकते हैं या खाली पेट ही करना है तो इन क्रियाओं को आप अच्छी तरह से सीखिए, समझे और नेमित रूप से इनका अभ्यास कीजिए इस प्रकार से वजरासन में बैठेंगे और वजरासन में बैच करके दो तीन स्टेप्स आपको करने हैं पहला काम इस तरह से बैठना और अपनी दोनों उंगलियों को अपनी चिन पर लगाना चिन पर उंगलियों को लगा करके पीछे की तरफ प्रेस करना यथा सामर्थे रुकना धीला छोड़ देना फिर से पीछी के और प्रेस करना यथा सामर्थे रुकना धीला छोड़ देना इस क्रिया को से पांच बार आप दोहराएंगे शरीर को धीला छोड़ देंगे दूसरे स्टेप में आप अपने दाइं हाथ को अपने सर की दाई तरफ रखेंगे और ध्यान से समझे, आपको सर को डाई तरफ प्रेस करना है और हाथ को बाई तरफ, यानि इस थिती में दोनों को एक दूसरे के अगेंस्ट प्रेस करना धीला छोड़ देना, फेर से एक दूसरे के अगेंस्ट प्रेस करना धीला छोड़ देना, फेर से एक दूसरे के अगें and relax press and relax press and relax फिर हम इस तरह से fingers को या तो interlock कर लेंगे या ऐसे माथे पर रखना और उस ही प्रकार से सर से हाथ को प्रेस और हाथ से सर को प्रेस press relax press relax ऐसा भी चार से पांच बार करना और फिर fingers को interlock करके सर के पीछे ठिका देना और ऐसे हाथों को पास लाना जैसे आप कोहुनियों को हापस में मिलाने की कोशिश कर रहे हैं जो कि संभव नहीं है इस थिती में लाना और फिर पीछे ले जाना जैसे आप पीछे की तरफ से कोहुनियों को मिलाने की कोशिश करें जो संभव नहीं है front and back front and back ऐसा भी चार से पांच बार करेंगे हाथों को वापिस ले आएंगे गर्दन को पीछे धीला छोड़ देंगे थोड़ी देर तक इसी स्थिती में रहना गर्दन को पूरी तरह से धीला छोड़े रहेंगे और फिर धीरे धीरे से गर्दन को वापिस ले आएंगे इन ख्रियाओं का नियमत अभ्यास करें अपने posture को ठीक रखें अपने mobile phone usage के time को limit कीजिए यह बहुत बहुत आवश्यक है अगर आप desktop work बहुत जादा करते हैं, table work बहुत जादा करते हैं, बहुत दिर computer पर काम करते हैं तो आपको बीच बीच में gap लेने की बहुत साथ आवश्यक था और उस gap में भी आप इन क्रियाओं का अभ्यास कर सकते हैं चूटी चूटी चीजों की बारे में aware रहकर के हम अपना संपून स्वास्थे पा सकते हैं आप नियमित रूप से हमारा कारिक्रम देखते रहिए, हम रोज आते हैं, आपके पास एक नहीं समस्या और उसका एक नया समाधान लेकर के आप सभी मस्त रहें, व्यस्त रहें, सुस्त रहें और किसी परिशानी से नहीं त्रस्त रहें